नमस्कार दोस्तों, मैं गोपाल आप सभी का अपने YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जैसे कि दोस्तों, अगर आप भी 18 प्लस हो गया है तो ऐसे में आप जो है Voter List में नाम ज़रूर जुड़वा लीजिए। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपका नाम Voter List में गलती है या किसी तरह का मिस्टेक है या फिर दो बार नाम चढ़ गया है या फिर पता किसी दूसरे विधानसभा सभा का है, साथ ही साथ दोस्तों अगर आप अपना वोटर आईडी कार्ड किसी दूसरे जगह ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपके पास बहुत बढ़िया मौका निकल करके आया हुआ है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर गवर्नमेंट के द्वारा एक सूचना जारी किया गया है जिसमें बताया गया है कि अगर आप ये सुधार करवाना चाहते हैं, ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं वोटर आईडी कार्ड, तो आप 21 नवंबर से कर सकते हैं। इसके लिए एक अभियान चलाया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में गाइस मैं आपको कंप्लीट एनालिसिस करके बताऊंगा कि किस तरह से आप डेट ऑफ बर्थ और पता और जाकर के वोटर आईडी कार्ड कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है, ये सारी चीज़ों के लेकर के मैं इस एनालिसिस वीडियो में बताऊंगा। तो आप वीडियो कंप्लीट देखिएगा, आप ज़रा सा भी स्किप नहीं कीजिए, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और आगे का इसी तरह का वीडियो बनाने का एनर्जी देता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे में आपके पास काफ़ी सारे साधन हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर आप अपना नाम Voter List में जुड़वाना चाहते हैं, ठीक है, तो इसके लिए गवर्नमेंट जो है काफ़ी सारे साधन आपके लिए दिए। जैसे मान लीजिए वोटर हेल्पलाइन नंबर है, एन वी एस पी पोर्टल है, जिसके माध्यम से गाइस आप ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से, डेस्कटॉप से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं वोटर आईडी कार्ड के लिए, ठीक है। तो गाइस ऑनलाइन में क्या होता है, जब आप ऑनलाइन कर देते हैं, ऑनलाइन करने के बाद आपको ई आर ओ ऑफिस बुलाया जाता है। अगर आप ई आर ओ ऑफिस वेरिफिकेशन के लिए पहुंचते हैं तो आपका जो एप्लीकेशन है वह एक्सेप्ट किया जाता है, अन्यथा रिजेक्ट में चले जाता है। तो गाइस जब आप ऑनलाइन कर देते हैं तो ई आर ओ ऑफिस के द्वारा एक कॉल आता है वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग, ठीक है, तो आपको वहाँ बुलाया जाता है वेरिफिकेशन के लिए। जैसे कि दोस्तों इस पेपर आर्टिकल को आप पढ़ सकते हैं जिसमें बताया गया है कि 21 नवंबर को आपके बूथ जो है वहाँ पे एक अभियान चलाया जाएगा जिसमें बी एल ओ साहब जो है वो बैठेंगे। जितने सारे काम है करके, जैसे कि करेक्शन, किसी तरह का नाम को जोड़ना, ये सारे काम उस बूथ पे किए जाएंगे। मान लीजिए आपका जो बी एल ओ होते हैं, जो कि बूथ लेवल अफसर होते हैं, इनके माध्यम से एक अभियान चलाया जाएगा जो कि जितने सारे काम है Voter List के रिगार्डिंग वो बी एल ओ साहब वो बूथ जो होता है वहाँ पे करेंगे। जैसे Voter List में नाम जुड़वाना, ठीक है, और एडिट करवाना, किसी तरह का करेक्शन है तो वह बी एल ओ साहब वहीं पे करेंगे। तो आप कहाँ पे कराएंगे तो मैं आपको ये भी बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले आपको यह सूचित करना है कि आपका क्या काम है। जैसे कि अगर आप Voter List में नाम जुड़वाना चाहते हैं तो इसके लिए एक जो नियम होता है वह फॉलो करना होगा। जैसे कि अगर आप किसी तरह का करेक्शन करना चाहते हैं, इसके लिए एक अलग नियम फॉलो करना होगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले बूथ जाना है जहाँ बी एल ओ साहब बैठेंगे, वहाँ पे जाएंगे ज़रूरी कागजात लेके, क्योंकि जो आपका बी एल ओ साहब होते हैं वह ज़रूर 21 नवंबर को बैठेंगे।
ज़रूर।
अगर गाइस बी एल ओ साहब 21 नवंबर को नहीं बैठते हैं तो इसके रिगार्डिंग आप ई आर ओ ऑफिस में कंप्लेन भी कर सकते हैं, या तो जो नंबर होता है डी ओ का उनसे भी आप कंप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे बी एल ओ पे बैठेंगे बी एल ओ साहब और आपसे जितना सारा ज़रूरी कागजात होता है वो मांगेंगे और वहाँ कि आपका जो भी काम है वह बहुत जल्द किया जाएगा, ठीक है।
तो वहाँ बी एल ओ।
तो बहुत सारे लोगों का यह सवाल होगा कि जैसे इक्कीस नवंबर को बी एल ओ साहब के द्वारा वोटर आईडी कार्ड बनाया जाएगा, क्या मैं मतदान कर पाऊंगा पंचायत चुनाव 2021 में? तो गाइस यह पॉसिबल नहीं हो सकता है, ठीक है, इतना जल्दी। तो आप दोस्तों भविष्य में मतदान कर सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल के लिए यही सब जानकारी मेरे पास था। आशा करते हैं कि आपको कंप्लीट जानकारी मिल गया होगा। अगर आपका गाइस किसी तरह का डाउट हो तो आप हमारे नीचे comment बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर देने का कोशिश करूंगा। तो गाइस आपको यह वीडियो कैसा लगा आप नीचे comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो आप कृपया लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और इसी तरह का आगे का वीडियो बनाने का एनर्जी देता है। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। गाइस अगर आप नए विजिटर हैं तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन वाले ऑल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। इसी से आपको लेटेस्ट अपडेट की जानकारी सबसे पहले मिलने वाला।